पर गुरुग्राम से बड़ी खबर है, जहां पर कांग्रेस सांसद deepender hooda का बयान सामने आया है। Abhay Chautala के वायरल वीडियो पर deepender hooda ने अपना बयान दिया है। बड़ी जानकारी, उन्होंने कहा अभय ने साबित कर दिया कि वे लूटपाट करते थे। तो बड़ी जानकारी आपकी टीवी स्क्रीन पर, उनके बयान से उनका चरित्र बेनकाब हो गया है। Abhay Chautala किस मुंह से चुनाव लड़ रहे हैं, ये बात भी कही deepender hooda ने। तो बड़ी जानकारी हम आपको बता रहे हैं, इस वक्त की बड़ी जानकारी लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है, जो लगातार वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रही थी और इस मसले पर Haryana News भी चर्चा कर चुका है और प्रमुखता से हमने इस मसले को उठाया था और ये बताने की कोशिश की थी कि किस तरीके का अब राजनीतिक माहौल ऐलनाबाद उपचुनाव को लेकर हो चला है और किस तरीके से विवादित टिप्पणियां राजनीतिज्ञों की तरफ से दी जा रही है। तो गुरुग्राम से बड़ी जानकारी है और ये बड़ी जानकारी लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है। deepender hooda ने Abhay Chautala के वायरल हो रहे वीडियो को लेकर अपना बयान दिया है, टिप्पणी की है। तो कांग्रेस सांसद deepender hooda का बयान सामने आया है। Abhay Chautala का जो लगातार बयान वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वह साफ तौर पर सीधे तौर पर कहते हुए नजर आ रहे हैं, विवादित बयान देते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि अभय ने साबित कर दिया है कि वे लूटपाट करते थे। उनके बयान से उनका चरित्र बेनकाब हो गया है।
अभय सिंह जी कि मेरे साथ मिलके और लूट खसूट और अपना कब्जे करके, तो यानी कि अभय सिंह जी क्या करते क्या करते आए हैं सारे उम्र, वो, वो भी अपने साथी बोल रहे हैं बयान, उनके साथ मिलके अगर वो कब्जे करते थे, ये आरोप लगा रहे हैं, आरोप है ये, हम इसका आरोप का खंडन करते हैं, लेकिन वो स्वयं क्या करते थे अभय सिंह, उनका कबूलनामा भी है। ये जो आरोप लगाए, जो आपने स्टेटमेंट, आप पूरी स्टेटमेंट देखिए, वो आ, वो आरोप नहीं है, वो कबूलनामा है कि मैं उस तरह से जो है। तो इस प्रकार के लोगों का आज के दिन जो इक्कीसवीं सदी की राजनीतिक राजनीति है, उसमें इस तरह के लोगों को आत्ममंथन करना चाहिए कि इस्तीफा क्यों दिया था। ये आठ महीने जनता को, को विधायक नहीं मिला, आगे विधायक मिलेगा, टिका रहेगा, उन्होंने अपना नजरिया इस मामले में बदला कि नहीं बदला, क्या स्टैंड है।
चलिए आपको बता दें कि इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ मेरे सहयोगी सुशील जुड़ गए हैं। सुशील, हमने भी इस वायरल वीडियो को प्रमुखता से दिखाया था और ये बताने की कोशिश की थी कि किस तरीके से ऐलनाबाद उपचुनाव को देखते हुए राजनीतिक माहौल बनता जा रहा है और किस तरीके से विवादित टिप्पणियां की जा रही है। इस मसले को लेकर deepender hooda ने अपनी बात रखी, किस तरह की उनकी बॉडी लैंग्वेज थी, किस तरीके से वो अपनी बात रख रहे थे, क्या कुछ कहा उन्होंने।
अब निश्चित तौर पर देखिए, गुरुग्राम में एक कार्यक्रम में, निजी कार्यक्रम में शिरकत करने आए थे कांग्रेस सांसद deepender hooda. उनसे जैसे ही उन्होंने सवाल पूछा कि जो वीडियो वायरल Abhay Chautala का हो रहा है उस पर उनका क्या कहना है, तो बिल्कुल हमलावर हो गए और Abhay Chautala पर हमलावर शब्दों में हमला करते हुए उन्होंने कहा कि Abhay Chautala के इस बयान से, इस वीडियो से उनका चरित्र बेनकाब हो गया है और Abhay Chautala ने खुद स्वीकार कर लिया है कि वो आज तक क्या करते आए हैं। यानी जो पवन बेनीवाल पे जो कांग्रेस प्रत्याशी है, जो आरोप उन्होंने लगाए हैं, हालांकि टिकट खरीदने की बात को लेकर उन्होंने इसका खंडन किया कि वो जो आरोप है वो निराधार है, लेकिन जो कुछ वो बता रहे हैं कि किस तरह से पवन बेनीवाल ने जो कांग्रेस प्रत्याशी हैं वो लूट खसोट करके, कब्जे करके अनैतिक तरीके से धन कमाया है और उनके साथ रह के धन कमाया है, तो उससे साफ होता है कि Abhay Chautala भी यही काम करते आ रहे हैं। और जब इनकी सरकार रही है या उससे लेकर अब तक इनका केवल और केवल यही काम है कि लोगों से लूट खसोट करना, जनता को धोखा देना और पैसे उगाही करना। उनके साथ जितने लोग रहते हैं वो इस तरह के कार्य करते हैं। तो निश्चित तौर पर देखिए यश, ये जो बयान है वो इलाहाबाद चुनाव में बेहद अहम बयान है और उनका ये पहले बीजेपी नेताओं ने जिस तरह इस बयान का खंडन और आरोप लगाए थे, आज deepender hooda ने उन पर हमलावर होते हुए उन्हीं की बयान से उनको जवाब देने की कोशिश की है कि इससे उनका चरित्र बेनकाब हुआ है।
जी
दूसरी तरफ जो इलाहाबाद चुनाव था उसकी अगर ये गणना कर रहे थे, विश्लेषण कर रहे थे deepender hooda, तो उन्होंने साफ कह दिया कि आज Abhay Chautala वहां से चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि आठ महीने तक, आठ महीने पहले ही उन्होंने इस्तीफा दे दिया था और इस्तीफा देकर उस इलाके को प्रतिनिधित्व विहीन कर दिया था।
जी
यानी जो एम एल ए होता है, प्रतिनिधि, जनप्रतिनिधि होता है उस विधानसभा का, जिसके ऊपर उस विधानसभा क्षेत्र के जनता का दारोमदार होता है, उनकी आवाज को विधानसभा में उठाते हैं, उससे उन्होंने पल्ला झाड़ दिया था और इस्तीफा दे दिया था। जबकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने पहले ही कहा था कि जो किसानों की लड़ाई है वो विधानसभा और लोकसभा के अंदर रह के लड़नी चाहिए और इन्होंने इस्तीफा देकर वहां से बाहर हो गए थे, रोड का रास्ता चुना, लेकिन वो स्थिति जस की तस बनी रही।
जी
आज फिर ये विधानसभा में जाने की कोशिश करते हैं तो जनता भी उनको जवाब देगी कि आखिर जो इन्होंने इस्तीफा दिया था उससे कोई हल नहीं निकला और दोबारा मैदान में आए।
जी
तो इस बार इनको जनता सबक सिखाएगी। और deepender hooda ने जो बयान था पवन बेनीवाल को लेकर उन्होंने उसे जो कांग्रेस प्रत्याशी हैं उन्होंने पैसे से टिकट खरीदे थे, तो उसका उन्होंने खंडन किया, आरोप नहीं रखा। जी।
चले सुशील, बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए। तो आपको बता दें, प्रदेश का राजनीतिक माहौल अपने इस मुहाने पर आकर खड़ा हो गया है, जहां पर एक दूसरे पर वार पलटवार किए जा रहे हैं, टीका टिप्पणियों का दौर शुरू हो चुका है। और इस खबर को प्रमुखता से Haryana News ने दिखाया था कि किस तरीके से ये वीडियो लगातार वायरल हो रही है और इस वायरल वीडियो में Abhay Chautala जनता को संबोधित करते हुए किन शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं और क्या उनकी तरफ से वाक्य बोला गया, और इस मसले को लेकर लगातार राजनीति पूरी तरह से गर्मा चुकी है। इसी वायरल वीडियो को लेकर जब पत्रकारों ने deepender hooda से सवाल किया तो उन्होंने सीधे तौर पर यह कहा कि Abhay Chautala का जो चरित्र है वो बेनकाब हो चुका है। इसके साथ ही ऐलनाबाद उपचुनाव के विषय पर जब पत्रकारों ने उनसे सवाल किया तो उन्होंने ये कहा कि अभय किस मुंह से चुनाव लड़ रहे हैं, तो उनके बयान से उनका चरित्र बेनकाब हो गया है। ये बात कही deepender hooda ने, जो कि राज्यसभा सांसद है। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि Abhay Chautala किस मुंह से चुनाव लड़ रहे हैं। तो प्रदेश की राजनीति अब ऐलनाबाद उपचुनाव के इर्द गिर्द घूम रही है और सियासत।